So hello friends, welcome to GATE ACADEMY। आज की क्लास में हम क्या देखने वाले हैं, जो हम स्टार्ट किए थे आरआरबी जेई लक्ष्य रेलवे का कोर्स, और इसमें हम वही उन्हीं टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं जिस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं। MECHANICAL ENGINEERING के लिए ज़्यादा देरी ना करते हुए क्वेश्चंस को देखते हैं। इसमें देखिए, जैसे कि आपको पता है कि 7900 पोस्ट आया हुआ आरआरबी जेई के लिए, सभी ब्रांचों के लिए one of the best opportunity, ये इस साल की सबसे बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। GATE ACADEMY ने इसके लिए कोर्स लॉन्च किया है। अगर आप सीबीटी वन को भी अवेल करना, सीबीटी वन अवेल करना चाहते हैं तो इसका प्राइस रखा गया है nominal price 499। CBT one and CBT two को अगर आप करना चाहते हैं तो इसके लिए नॉमिनल प्राइस रखा गया है ट्रिपल सेवन। तो ये एक अफोर्डेबल प्राइस है। ये प्राइस एक अफोर्डेबल प्राइस रखा गया है जिससे क्या कर सकते हैं आप अपने प्रिपरेशन को बेहतर बना सकते हैं सीबीटी वन और सीबीटी टू के कोर्स को परचेस करके। ठीक है, बहुत बेहतरीन कंटेंट के साथ ये कोर्स को आप लोग को दिया जा रहा है, जिसमें आप देखेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्या है आपको क्वेश्चंस कराया गया है जो, जो आपके आरआरबी जेई से रिलेटेड है। और ये जो क्वेश्चन को इस टाइप से मैपिंग किया गया है इसमें कि आप जो है बहुत बेहतरीन तरीके से क्या कर सकते हैं, अपने प्रिपरेशन को बेहतर बना सकते हैं। तो इस सब चीजों को क्या करना है, ध्यान रखना है। पहला question, heat and work, heat and work are. पहला क्वेश्चन ये आरआरबी जेई में आया हुआ क्वेश्चन है, आरआरबी जेई में आया हुआ question, heat and work are. Heat and work क्या है, intensive property, extensive property, point function and path function. देखिए पॉइंट फंक्शन क्या होता है और पाथ फंक्शन क्या होता है। What is the difference between point function and path function? दो ही टाइप के फंक्शन होते हैं, path function and point function. Point function क्या होता है, ये पास्ट हिस्ट्री पे डिपेंड नहीं करता। सपोज अगर मैं यहाँ पर पीवी डायग्राम ड्रॉ करूं, पीवी डायग्राम ड्रॉ करूं, pressure and volume diagram draw करूं यहाँ पे, सपोज ये कोई प्रोसेस वन है, यहां तक इसको टू तक आना है, ठीक है, तो या तो ये ऐसे ऐसे करके आ सकता है, या तो ये ऐसे ऐसे करके आ सकता है, या तो ये ऐसे ऐसे करके आ सकता है, तीन तरीके से आ सकता है। या वन ए टू टू ए, ये एक तरीका है, वन ए टू टू। दूसरा तरीका क्या बोल सकते हैं उसको, वन बी टू टू, और इसको मैं ले लेता हूं सी, ये पोजीशन, ये हो गया बी, ये क्या हो जाएगा सी, तो ये क्या हो जाएगा one C two, one A two, one B two, then another is a one C two. अब इसमें देखिए पॉइंट फंक्शन की अगर मैं बात करूं तो हर एक पॉइंट पे इसका प्रेशर एंड टेम्परेचर क्या होगा, अलग अलग होगा क्या। यहां पर भी क्या करेगा, सपोज ये पॉइंट था ना, यहां से हमको यहां आना था, यहां का प्रेशर अलग, टेम्परेचर, प्रेशर टेम्परेचर वॉल्यूम अलग, यहां का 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 अलग, सभी जगह क्या क्या रहेगा, अलग रहेगा। लेकिन देखिए अगर पाथ की मैं बात करूं तो ये पाथ ऐसे फॉलो करेगा, ये पाथ ऐसा फॉलो करेगा, ये पाथ ऐसा फॉलो करेगा। तो पाथ फंक्शन जो होता है पास्ट हिस्ट्री पे डिपेंड करता है, कहां से आ रहा है वो पास्ट हिस्ट्री पे डिपेंड करता है। बट पॉइंट फंक्शन जो होता है पास्ट हिस्ट्री पे डिपेंड नहीं करता, पास्ट हिस्ट्री पे डिपेंड नहीं करता। ये क्या करता है, पास्ट हिस्ट्री पे डिपेंड करता है। हीट एंड वर्क जो है वो क्या है, पाथ फंक्शन है। ये क्या करेगा, पास्ट हिस्ट्री पे डिपेंड करेगा। जैसे आप घर से कॉलेज के लिए निकले, आपने तीन रास्ता अपनाया, पहला रास्ता ये, दूसरा रास्ता ये, तीसरा रास्ता ये। तो तीनों रास्तों पे, पहला रास्ता ये, दूसरा रास्ता ये, तीसरा रास्ता ये, तीनों रास्तों पे जो आपका वर्क डन और जो आपका हीट इंटरेक्शन होगा सराउंडिंग के साथ, तो क्या हो जाएगा, डिफरेंट डिफरेंट होगा। क्या हो जाएगा, डिफरेंट डिफरेंट होगा। तो ये है। दूसरा, अगर सपोज मैं यहां से यहां गया, one, one A C, one A two गया, then to, इसको मैंने क्या बोला था, सी बोला था ना, then to C one चला गया, समझ में आ गया। तो प्रेशर टेम्परेचर क्या हो गया, सपोज यहां पर प्रेशर वॉल्यूम कुछ रहा होगा, मैं यहां से घूम के यहां चले गया तो प्रेशर वॉल्यूम में चेंजेस क्या आ गया, जीरो। बट यहां से जब यहां जाओगे तो आपका वर्क डन जीरो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जब यहां से आप वन ए टू टू गए तो आपको जो वर्क डन करना पड़ेगा वो क्या था, इस टाइप का था। उसके बाद जो आपको वर्क डन करना पड़ा क्या है, इस टाइप का था। अगर आप इसको प्रेशर वॉल्यूम में नीचे की ओर हैचिंग करोगे तो आपको क्या दिखेगा इसमें, नीचे की ओर जब आप इसको हैचिंग करोगे प्रेशर और वॉल्यूम में नीचे की ओर अगर आप इसको हैचिंग करोगे तो आपको यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट क्या दिखता है, वर्क डन दिखता है। इसको ध्यान रखेंगे। तो heat and work is what, path function, point, point function नहीं होता है, ठीक है। इसीलिए बोला जाता है पॉइंट फंक्शन का एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन होता है। एग्जैक्ट डिफरेंस मतलब आप वन से, आप ए से वन गए, वन से टू गए, then two to C, C to one गए, तो क्या हो जाएगा, ये जीरो होगा। तो एग्जैक्ट डिफरेंशियल होगा, बट ये क्या हो जाएगा, एग्जैक्ट डिफरेंशियल नहीं होगा। ये क्या हो जाएगा, एग्जैक्ट डिफरेंशियल नहीं होगा, ये नहीं होगा। क्या चीज आपका, path function. Now the next one, in a pressure temperature graph the case representing coexistence the liquid and solid. अब देखिए ये क्या है, pressure and temperature, PT plot की बात किया इसने, प्रेशर एंड टेम्परेचर का प्लॉट करते हैं। देखिए प्रेशर एंड टेम्परेचर का प्लॉट, तो प्रेशर एंड टेम्परेचर की प्लॉट की अगर मैं बात करूँ तो आपने क्या देखा है, तीन तरह से चीजों को देखा है, जिसको आपने क्रिटिकल पॉइंट पढ़ा है। एक लाइन ऐसे जाएगा, इसको हम क्या बोलते हैं, सॉलिड लाइन, सॉरी देखिए this is a solid part, then ये कैसे हो जाएगा, फिर यहाँ से एक ऐसा चला जाता है, इसके बाद ये क्या हो जाएगा, ये यहाँ से ऐसा चले जाएगा। मतलब ये सॉलिड होता है, ये लिक्विड पोर्शन होगा, और ये क्या हो जाता है आपका वेपर पार्ट होगा, वेपर पार्ट होगा। देखिए अगर सॉलिड से लिक्विड में डायरेक्ट ट्रांसफर होगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉलिड से लिक्विड में डायरेक्ट ट्रांसफर होगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मेल्टिंग। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, melting. And solid to direct vapour form होगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सब्लिमेशन। और लिक्विड टू वेपर अगर होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लिक्विड टू वेपर होगा इसको हम लोग क्या बोलते हैं, vaporisation. Vaporisation, liquid to vapour होगा इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेपोराइजेशन। मतलब triple point, fusion, sublimation, vaporisation. यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ध्यान से सुनिए। Pressure and temperature graph represent coexisting liquid, coexisting point कौन सा है, liquid and liquid, liquid and solid का को एग्जिस्टिंग पॉइंट ये है क्या, ये वाला पोर्शन यही है ना, ये वाला पोर्शन। तो ये वाला जो पोर्शन हैगा तो सॉलिड से किसमें डायरेक्ट कन्वर्ट हो रहा है, लिक्विड पे। तो जब सॉलिड से लिक्विड पे कन्वर्ट होगा उसको क्या बोलते हैं हम लोग, उसको हम लोग बोलते हैं मेल्टिंग। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मेल्टिंग। अब इसी मेल्टिंग को टेक्निकल एक दूसरा टर्म अगर हम यूज करें तो इसको हम लोग बोलते हैं फ्यूजन। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्यूजन।
फ्यूजन। तो आंसर बी दिख रहा है क्या हमको? Fusion. Fusion will be the correct answer. अब देखिए यहाँ पे जो पॉइंट है जहाँ पर लिक्विड सॉलिड, जहाँ पर सॉलिड लिक्विड और वेपर एक ही पॉइंट पे को एग्जिस्ट करता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उस पॉइंट को ट्रिपल पॉइंट। उस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं? Triple point. Solid liquid और वेपर का कोएग्जिस्टेंस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं? ट्रिपल पॉइंट। तो इसको आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। ट्रिपल पॉइंट का दूसरा क्वेश्चन पूछता है, what is the degree of freedom for the triple point. Triple point का डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है? जीरो। ट्रिपल पॉइंट का डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है? जीरो। तो इसको क्या करेंगे आप लोग ध्यान रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। Now the next question, the Joule Kelvin expansion throttling process is, throttling process is. अब देखो थ्रोटलिंग प्रोसेस क्या होता है, सबसे पहले तो जानो कि थ्रोटलिंग प्रोसेस होता क्या है। थ्रोटलिंग प्रोसेस क्या होगा, इसमें क्या होता है, सडनली प्रेशर ड्रॉप। इस प्रोसेस में क्या हो जाएगा, suddenly pressure will drop, suddenly pressure will drop means P1 की वैल्यू, सपोज कोई प्रोसेस पीवी डायग्राम, पीवी डायग्राम, ठीक है, कोई वन प्रोसेस यहाँ से, कोई प्रोसेस टू यहाँ से, तो ये जो सडनली प्रेशर यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है सडनली प्रेशर ड्रॉप, इसी प्रेशर ड्रॉप में क्या, इसी प्रेशर ड्रॉप को हम लोग क्या बोलते हैं, जरूरी नहीं है कि कांस्टेंट वॉल्यूम में हो सकता है ये प्रोसेस कुछ ऐसा हो, हो सकता है कि ये प्रोसेस कुछ ऐसा हो, बट लेकिन क्या है, सडनली प्रेशर क्या होना चाहिए, ड्रॉप होना चाहिए। तो जो सडनली प्रेशर ड्रॉप होगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, P1 is greater than, far greater, far greater than P2। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, थ्रोटलिंग प्रोसेस। थ्रोटलिंग प्रोसेस में एंथैल्पी कांस्टेंट होगा, H1 के जहां एंथैल्पी होगा वो H2 के एंथैल्पी होगा, इसीलिए इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, आइसेंथैल्पिक प्रोसेस। इसीलिए इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, आइसेंथैल्पिक प्रोसेस। जहां पर आइसेंथैल्पिक प्रोसेस क्या है, जहां पर आपकी एंथैल्पी क्या होगी, कांस्टेंट होगी। तो जूल केल्विन एक्सपांशन जो होगा क्या हो जाएगा, रिवर्सिबल प्रोसेस होगा क्या, गलत नहीं होगा। इरिवर्सिबल प्रोसेस ये भी गलत है, ठीक है, सॉरी सॉरी, ये जो है देखिए ये, हाँ एक चीज और, ये जो Joule Kelvin expansion throttling process होता है वो क्या होता है, एक इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है, वो एक इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है, इरिवर्सिबल प्रोसेस होगा। और ये जो इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है ये होता कहां पर है, यहां पर देखेंगे, देखिए ये आपने देखा होगा, ये मैंने डायग्राम बनाया किसका, टीएस डायग्राम। ये मैंने आप कौन सा डायग्राम बनाया, टीएस प्लॉट। अब ध्यान सुनो, टीएस प्लॉट में ये प्रोसेस होगा, ये टीएस प्लॉट किसके लिए, वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल के लिए, वेपर वीसीआरएस के लिए मैंने क्या बनाया, टीएस प्लॉट बनाया। अब देखिए ये डायग्राम कुछ ऐसे बनेगा, यहाँ से ऐसे जाएगा, फिर यहाँ से ऐसे जाएगा, और यहाँ से जब ये ऐसे आता है तो ये क्या होता है आपका रिवर्सिबल, इरिवर्सिबल प्रोसेस हो जाता है। यही जो इरिवर्सिबल प्रोसेस हुआ है, यही जो इरिवर्सिबल प्रोसेस हुआ, मतलब प्रोसेस कहाँ जाएगा, वन से two, two two, one two two, two two three, then three two क्या हो जाएगा, four, three two four, one two two, two two three, three two four. ये जो थ्री टू फोर गया है यही क्या है आपका इरिवर्सिबल प्रोसेस है, ये इरिवर्सिबल प्रोसेस है। यहीं पे आपका लगा रहता है क्या, थ्रोटल वॉल्व। यहां पर क्या लगा रहता है, थ्रोटल वॉल्व। यहां पर क्या लगा रहा है, थ्रोटल, थ्रोटल वॉल्व। तो जूल केल्विन एक्सपांशन क्या हो जाएगा, ये कौन सा प्रोसेस होगा आपका, इरिवर्सिबल प्रोसेस होगा। यहां पर मैं जो डॉटेड लाइन बनाया हूं ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो आपका जूल केल्विन, अ, एक्सपांशन है वहां पर थ्रोटल वॉल्व लगा है, और डॉटेड लाइन क्या रिप्रेजेंट करता है, इरिवर्सिबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। आपने पढ़ा होगा कि अगर प्रोसेस वन से टू जा रहा है, अगर यहाँ पे डॉटेड लाइन से अगर मैं रिप्रेजेंट करता हूं तो ये क्या होता है आपका इरिवर्सिबल प्रोसेस। अगर ये सीधी सीधी लाइन चला जाता है, अगर ये लाइन क्या जाता है सीधा सीधा चला जाता है, मतलब कंटिन्यूस लाइन रहेगा, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिवर्सिबल प्रोसेस। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिवर्सिबल प्रोसेस। इसको ध्यान रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। Now the next question, a simple of ideal gas, a sample of ideal gas and internal energy U then compressed one half of its original volume while the temperature stay the same. यहां पर क्या बोला है, temperature stay the same. What is the new internal energy of the ideal gas in terms of U? ये U की वैल्यू क्या होगी इसने पूछा है। ये क्या होगा, U की वैल्यू क्या होगी, इंटरनल एनर्जी। तो internal energy is a function of what, temperature. Internal energy किसका फंक्शन होता है, टेम्परेचर का फंक्शन होता है।
तो यहाँ पर इंटरनल एनर्जी जब टेम्परेचर का फंक्शन होता है तो यहाँ पर तो हमको टेम्परेचर क्या बोल दिया है, कांस्टेंट बोल दिया है। टेम्परेचर क्या बोल दिया, कांस्टेंट बोल दिया है। तो टेम्परेचर जब कांस्टेंट होगा तो internal energy, new internal energy क्या होगा, यू न्यू, जब टेम्परेचर चेंज ही नहीं हो रहा है तो U new is equal to, U new is equal to क्या हो जाएगा, U old, U new is equal to क्या हो जाएगा, you old. तो यहाँ पर B for Bombay will be the what क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question, constant volume process. Constant volume process क्या होता है? Isopsephic process, hyperbolic process, isometric process, polytropic process. मैंने आपको पहले ही बताया था कि प्रोसेस जो होता है, बहुत सारे टाइप के प्रोसेस हम लोग देखे थे। कौन कौन से प्रोसेस देखे थे? Constant volume process, constant pressure process, constant volume process, constant pressure process और isothermal process. First of all constant pressure process, second constant volume process, third one is called as क्या, आइसोथर्मल प्रोसेस, आइसोथर्मल प्रोसेस। इसमें क्या हो जाएगा, PV is equal to C. उसके बाद क्या होता है, adiabatic process, PV to the power gamma is equal to C. Fourth fifth one is equal to क्या होता है, polytropic process, process PV to the power N is equal to what, C. अब कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस पे क्या हो जाएगा, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोपिस्टिक प्रोसेस। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, isopsephic process. Second one constant volume को क्या बोलते हैं, आइसोकोरिक प्रोसेस। आइसोथर्मल प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको आइसोथर्मल प्रोसेस को कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस। समझ में आ गया। एडियाबेटिक प्रोसेस में क्या होता है, हीट का इंटरेक्शन सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में नहीं होता है। पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस में क्या होता है, हीट का इंटरेक्शन जो होगा सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में होता है। तो कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस जो होगा, कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस कौन सा प्रोसेस होगा, ये आइसोमेट्रिक होगा कि पॉलीट्रॉपिक होगा कि हाइपरबोलिक होगा कि आइसोपेस्टिक होगा। तो कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस को हम लोग याद रखेंगे आइसोमेट्रिक प्रोसेस भी बोलते हैं, ठीक है। कांस्टेंट वॉल्यूम आइसोकोरिक हो गया, इसको हम लोग आइसोमेट्रिक प्रोसेस भी बोलते हैं, आइसोमेट्रिक प्रोसेस। और एक चीज और ध्यान रखना, देखो PV to the power K equal to C होता है, तो K की वैल्यू को अगर आप इनफाइनाइट रखोगे तो आपका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। इसको आप ध्यान रखेंगे, very important. Next question, the work done by a system. अब देखिए इसमें कुछ कॉन्सेप्ट को ध्यान रखेंगे, जो, जो कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूं यहाँ पे।
देखिए सपोज ये कोई सिस्टम है, ठीक है, मैंने यहाँ पे दो सिस्टम बनाया है, एक सिस्टम ये, एक सिस्टम ये, ठीक है। नेक्स्ट वन, कंसीडर कर रहा हूँ मैं वर्क डन सिस्टम पे हो रहा है एक प्रोसेस, दूसरा प्रोसेस क्या होता है, वर्क डन हम सिस्टम से ले रहे हैं, मतलब work done on the system. Second process क्या है, work done by the system, work done on the system, work done by the system. जब भी हम work done on the system लेते हैं तो इसको हमेशा निगेटिव लेंगे, work done by the system लेंगे तो इसको हम हमेशा क्या लेंगे, पॉजिटिव लेंगे। ये हो गया। Next one, next one, next one, next one. If heat transfer, heat का इंटरेक्शन क्यू जो होगा ऑन the system होगा, क्यू जो होगा अगर बाय the system होगा तो एक क्यू जो होगा बाय the system अगर होगा तो इसको हम लोग निगेटिव लेते हैं, और क्यू जो है ऑन the system होता है तो इसको हम लोग क्या लेते हैं, पॉजिटिव लेते हैं। By the system on the system का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट चीज है यही, यही जो है वो इंपॉर्टेंट है, बाकी तो क्वेश्चन आप इजीली क्या कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो। क्वेश्चन क्या है, अब देखिए, the work done by the system, by the system मतलब W is equal to plus, by the system बोल रहा है मतलब plus forty five. If the internal energy of the system decrease, change in internal energy क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है माइनस फिफ्टीन। सभी डेटा किसमें, किलो जूल में। So what is the heat received, what is the heat received by the system. तो हम first law of the thermodynamics से क्या जानते हैं, del Q is equal to what, D U plus del W. Del Q की वैल्यू क्या है ये तो हमको फाइंड आउट करना है। डी यू की वैल्यू हमको दिया माइनस फिफ्टीन और ये क्या है हमारा फोर्टी फाइव, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा थर्टी, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा थर्टी। तो what is the heat received, अब देखो हीट रिसीव्ड बोल रहा है ना, हीट रिसीव तो ऑलरेडी क्या हो जाएगा माइनस, अ, प्लस, ठीक है। मतलब अगर सिस्टम वर्क डन हम ले रहे हैं, ठीक है, जैसे आपका कूलर हो गया, फैन हो गया, ये सब क्या होता है, वर्क लेता है इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म पे, तो वो क्या होता है, निगेटिव वर्क। और जैसे वर्क डन हमको मिलता है, जैसे टरबाइन से हमको वर्क डन मिलता है, इंजन से हमको वर्क डन मिलता है, किस कौन से इंजन से, जो आपके गाड़ियों का इंजन होता है उससे हमको क्या मिलता है, वर्क डन मिलता है, वो क्या होता है हमारा पॉजिटिव होता है। बट लेकिन अगर सिस्टम में हम हीट को ऐड कर रहे हैं, सिस्टम में क्या कर रहे हैं, हीट को ऐड कर रहे हैं, सिस्टम से हीट को क्या कर रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं, तो जब हीट को ऐड कर रहे हैं तो क्या होता है पॉजिटिव, और हीट को अगर हम रिमूव करते हैं तो क्या हो जाता है आपका निगेटिव। तो इसको ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, C for Chennai will be the correct answer. Now the next question, second law of the thermodynamics. First law क्या बोलता है, फर्स्ट लॉ जो होता है ये क्वांटिटेटिव लॉ बोलते हैं। दो दो चीज यहाँ पे बता रहा हूं, उसको ध्यान रखेंगे। First law of the thermodynamics called as the quantitative law. First law of the thermodynamics called as the quantitative law. This is called as the quantitative law, first one. Second one इसको हम लोग बोलते हैं, ये क्या होता है, conservation of energy, conservation, conservation of energy, law of conservation of energy, law of conservation of energy. Second law क्या बोलता है, qualitative law, qualitative law. Second law क्या बोलता है, क्वालिटेटिव लॉ। और यही क्या करता है, हीट ट्रांसफर के डायरेक्शन को बताएगा और एंट्रोपी प्रिंसिपल को भी ये बताता है। इतना लिख लो, ये क्वेश्चन यहीं से हजार बार आया हुआ है, ठीक है। जीरोथ लॉ क्या बोलता है, इक्विलिब्रियम, टेम्परेचर इक्विलिब्रियम का concept, temperature equilibrium, temperature equilibrium का कॉन्सेप्ट, टेम्परेचर इक्विलिब्रियम का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो अब देखिए क्वांटिटेटिव लॉ समझ में आ गया, first law of the thermodynamics को बोलते हैं, law of conservation of energy, ये second law, first law. Second law qualitative law, इसको क्या बोलते हैं, सेकंड लॉ को क्वालिटेटिव लॉ बोलेंगे। Then heat direction, heat direction और एंट्रोपी, इसी से पता चलता है हमको। जीरोथ लॉ क्या बोलता है, इक्विलिब्रियम और दी क्या होता है, ये टेम्परेचर इक्विलिब्रियम को रिप्रेजेंट करता है।
अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो सेकंड लॉ की बात किया है इसने, इंटरनल एनर्जी तो नहीं होने वाला है, हीट भी नहीं होने वाला है, वर्क डन भी नहीं होने वाला है। तो इसमें आंसर क्या होगा? तो जिसमें जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? B for Bombay will be the correct answer. Now the next one, the Kelvin Planck statement of the second law of the thermodynamics deals with the conservation of what? क्या बताया था केल्विन और प्लैंक? देखो second law of the thermodynamics के दो स्टेटमेंट होते हैं। Second law of the thermodynamics में दो स्टेटमेंट दिया है दो साइंटिस्ट ने। फर्स्ट वन जो है वो क्या है? केल्विन ने। इन्होंने क्या बताया? केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट। <coughs> इन्होंने क्या बताया? सपोज ये, अगर ये इंजन है, यहां से इंजन क्या करता है, हीट का इंटेक कर रहा है, तो इस पूरे हीट को ये वर्क डन में कन्वर्ट नहीं कर पाएगा। मतलब इंजन का इफिशियंसी 100% नहीं हो सकता। तो इसने क्या बताया, कॉन्सेप्ट दिया कि some amount of what, some amount of heat must be rejected. कुछ अमाउंट ऑफ हीट को क्या होना चाहिए, इसमें रिजेक्ट होना चाहिए, तभी आपका वर्क डन जो होता है मिलेगा। तो इसने क्या बताया, अगर हीट आएगा तो कहां से आएगा, सोर्स से आएगा, और हीट का रिजेक्शन जो होगा कहां पर होगा, सिंक पे होगा। तो यहां पे हमको क्या समझ में आता है, ये कोई हीट इंजन का कॉन्सेप्ट के बारे में आपको बता रहा है क्या? हीट इंजन का कॉन्सेप्ट के बारे में आपको बता रहा है क्या? हीट इंजन। तो केल्विन प्लैंक का जो स्टेटमेंट होता है वो किसके ऊपर डिपेंडेंट होता है, सॉरी हीट इंजन के बारे में कौन बताता है, तो केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट। इसको ध्यान रखेंगे। मतलब हीट का जो कन्वर्जन होगा किसमें होगा, वर्क डन में होगा। हीट का कन्वर्जन होगा किसमें हो जाएगा, वर्क डन में होगा। ठीक है, अब देखिए यहां पर एक और कॉन्सेप्ट, हीट को हम क्या बोलते हैं, low grade energy. Work done को हम क्या बोलते हैं, high grade energy, high grade energy. अब यहां पे जो एक कॉन्सेप्ट बता रहा हूं उसको ध्यान रखोगे, लो ग्रेड एनर्जी जो होता है, लो ग्रेड एनर्जी को आप कंप्लीटली, लो ग्रेड एनर्जी को आप कंप्लीटली हाई ग्रेड एनर्जी में कन्वर्ट नहीं कर सकते, बट हाई ग्रेड एनर्जी को आप लो ग्रेड एनर्जी में क्या कर सकते हो, कन्वर्ट कर सकते हो। हाई ग्रेड एनर्जी को लो ग्रेड एनर्जी में क्या कर सकते हो, कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, तो इसको ध्यान रखेंगे। तो वर्क इनटू हीट, मास तो होगा नहीं, ये नहीं होगा, वर्क इनटू हीट नहीं होगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, D, heat into work, heat into work will be the correct answer. A device which convert heat into work is known as, क्या हीट पंप? ना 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 ना, हीट पंप क्या करता है आपका, वर्क को हीट में कन्वर्ट करेगा। समझ में आ गया। Perpetual motion machine kind one, ये क्या होता है, इसने क्या बोला कि without, without perpetual motion machine kind one, it is impossible to construct a heat engine which gives continuously work. Continuously work देगा बिना खाना खाए। अगर यहाँ ऐसा हो सकता है क्या कि तुम बिना खाना खाए दौड़ो, ऐसा तो हो नहीं सकता, तो ये इम्पॉसिबल है, ठीक है। थर्मल एनर्जी ये नहीं होगा, तो device which convert heat into work क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, हीट इनटू वर्क को जो कन्वर्ट करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हीट इंजन, हीट इंजन, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैंने ये हीट इंजन किसके ऊपर डिपेंड करता है, केल्विन स्टेटमेंट के ऊपर, केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट के ऊपर। नाउ ये तो हो गया केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट, बट अगर मैं बात करूँ Clausius statement, Clausius statement, Clausius statement क्या होता है, it is impossible to construct a heat engine. Clausius statement क्या बोलता है कि ऐसा हीट इंजन बनाना इम्पॉसिबल है, ऐसा heat, it is impossible to construct a heat engine, it is impossible to construct a heat engine, ऐसा हीट इंजन बनाना इम्पॉसिबल है जो लोअर लेवल टेम्परेचर को बिना किसी, ऐसा बिना किसी वर्क डन के हायर लेवल टेम्परेचर पे पहुँचा दे। लोअर लेवल टेम्परेचर को, मैं क्या बोला, क्लासियस स्टेटमेंट क्या बोलता है, इसको ध्यान से समझेंगे। क्लासियस स्टेटमेंट क्या बोलता है, लोअर लेवल टेम्परेचर को क्या करेगा, हायर लेवल टेम्परेचर पे पहुँचा देगा, बिना किसी वर्क डन के पहुंचाना असंभव है। तो मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, work as a form of input आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा, तब आपका जो है लो टेम्परेचर से क्या हो जाएगा, हाई टेम्परेचर की ओर हीट का फ्लो होगा, ठीक है। तो जो आपका एसी होगा, रेफ्रिजरेटर होगा, रेफ्रिजरेटर होगा, वो सभी क्या है आपका क्लासियस स्टेटमेंट के अंदर आते हैं। जो हीट पंप होगा, समझ में आ गया, जो हीट पंप होगा वो क्या हो जाएगा आपका क्लासियस स्टेटमेंट के अंदर आते हैं, हीट पंप, ठीक है। तो यहाँ पे जो होगा इसका आंसर क्या हो जाएगा, हीट इंजन। यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया, किसका कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश किया, क्लासियस स्टेटमेंट, ठीक है। बस इतना ही सिंपल चीज इसमें ध्यान रखना है। तो, अ, आज की क्लास के लिए हम इतना ही करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम और भी अलग अलग टाइप के क्या है क्वेश्चंस देखेंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आपको पता है, मैंने आपको बता दिया था कि CBT 1 के लिए जो कोर्स का प्राइस है four double nine affordable price. CBT 2 के लिए जो आपका प्राइस है वो क्या है, CBT 1 plus CBT 2 के लिए, CBT 1 plus 2 के लिए जो आपका प्राइस रखा गया वो क्या रखा गया है, triple seven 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 seven. तो इस चीज को क्या करना है, आपको ध्यान रखना है, कोर्स को परचेस करना है और अपने प्रिपरेशन को बेहतर बनाना है। तो आज के क्लास के लिए इतना ही। Thank you very much, wish you all the very best.